मेवात में आकर मेवात की अवाम से बोल रहा है कि मुझे तुमारी वोत की जरुत नहीं मैं जीत तो परली साइड से भी जाऊंगा मैं कहड़ा चाहता हूं राम इंदर जी जी आपके पसीने चुते हुए हैं कभी मेवात में बार बार दोरे कर रहे हैं आज जो इंदर जी बोलता है कि मेवात आगा रहा है क्या रामिंदर जीत को मेवात का खयाल नहीं आया उसने एक कदम तक मेवात में नहीं रखा मेरे नाम वसीम जाफर है मैं आम आदी पार्टी से जिला सची और लोग परवारी हूँ अज़र वसीम जी आपकी पार्टी इंडिया अलैंड्स में हैं इंडिया गड़बंदर में हैं मैं यही कहना चाहता हूँ सभी मेवात वासियों से और गुरगावा लोग सभा के सभी वोटरों से यही कहना चाहता हूँ हमारे राजबबबर जी हैं वो एक ऐसे इनसान है उसका दिल बहुत साफ है उसने कई बार संसद में भी ये बात कही है कि अगर मुसलमान अगर हमारे जो प्रोस में जो हिंदु भाई रहते हैं अगर वो गुजड़ते हैं तो उनसे कई बार वो हम सलाम करते हैं और जो मुसलमान भाई हैं वो राम राम करते हैं क्योंकि उसके अंदर ये धर्म की राजनिती नहीं है जो आज इन लोगों ने चला रखी है मैं इंदर जीश से कहना चाहता हूँ आप चार बार यहां से सानसद बन चुके हैं आप काम गिनवा कर दिखा दो कि गुरदावा लोग सभा में ये मेवात आती है इसमें आपने कितना काम किया है अगर आपने काम किया है तो बताओ कहां पर है अगर आपसे फॉर लाइन मेवातियों ने मांगी तो कौन सा गुना कर दिया आपने फॉर लाइन तक मेवात में नहीं दी और मैं कहना चाहता हूँ आज जो इनों लोवाले जो बोट बाटने का काम कर रहे हैं उनको मेवात में वोट नहीं मिल रही बल्कि मेवाती उनको गालियां दे रहे हैं क्योंकि वो इंदर जीत जी का साथ दे रहे हैं आज जो इंदर जी जी ने जो हमें एक सपना दिखाया था खौब दिखाया था रेल का आज वो हमें ट्रैन हमारी कहां गई मेवाद से पिछली बार भी डेड़ लाग वोट इंदर जी जी ने उठाई है 2014 में उसने यहां से 80,000 वोट उठाई थी वो कहां से आ गई वोट का हमें जवाब दें वो कहां गई वोट है आज जो इंदर जी जी बोलता है कि मेवाद आज उसको रेवाडी में थुटकार दिया गया है रेवाडी वाले उसको भघा रहे है मेवात माके पैर जोड रहा है उन मेवातियों का उसको ख्याल नहीं आया जब निर्दोस बच्चे जेल में जा रहे थे तब राव ईंदर जीट जी कहा थे जब भाजपा वाले कहा थे जब हमारे बच्चों पे जिल्म किया जा रहा था, उनको टॉर्चर किया जा रहा था रावंदर जीत ने तो जिस समय जब नहू दंगा हुआ था, सबसे पहले स्टेक्मेट आई थी उन्होंने कहा था कि मंदिर में जाने के लिए हत्यारों की क्या जरूरत है रावंदर जीत जी ने जो ये बात कही थी वोट बटोरने की बात है अगर रावंदर जीत मेवातियों का इतना ही हमदर्द था तो मेवात में आया क्यों नहीं वो अगर मेवात का हमदर्द है, डॉक्टर सुसिल गुप्ता जी हमारे मेवात में आये थे राविंदर जीद ने मेवात में कदम तक नहीं दरा मेवात फुक रहा था, मेवात जल रहा था क्या राविंदर जीद को मेवात का ख्याल नहीं आया उसने एक कदम तक मेवात में नहीं रखा मेवात के लिए राविंदर जीद कहते हैं जी दिल्ली मेंगई इस इदिया है और गुरु गुरामेंद द्वार का एक्सपरेक्ष की यह कभी इनकी बात करते हैं मैं रामिंदर जीश से कहना चाहता हूं ने बात में हर इंसान अनपढ़नीरा जो यह कंपनियों ने जो यह रूड बनाया है तुमारा तोड़ी है यह रूड को बनाया है आज जो वो बेहद इतना टैक्स वसूल कर रहे हैं इसी अवाम से और तो इनका कुछ नहीं है उस रोड में इस रोड की कहां रोड की मैं बात बता रहा हूं मेरे सवाल का जवाब दीजिए जो मैं पूछना चाहा हूं कॉंग्रेस पार्टी नेक जो नहीं किया वह आपकी अलाइंस में पार्टी को 55 साल दे कॉंग्रेस पार्टी ने यहां पर बहुत कुछ किया मेवात में और जैसे यहां पर होस्पिटल लाए तो उन्होंने कुछ काम किया है इन्होंने तो उनका काम को भी खतम किया है होस्पि फ्री होगी पानी फ्री होगा तो केजरी वाल कहीं न कहीं ऐसा नहीं है हमारा हमारा भी इंडिया गडबंदन के साथ हमारा समझोता है और हम हमारी जो है अर्विंद केजरी वाल जो कहेंगे वो काम जरूर होंगे और मेवात दिल्ली के टच में हैं मेवात में वो काम करके दि अभी कुछ पला भी अभी हमारे राजबबर जी हैं जो उनका एक ही दोरा हुआ है मिवातला है हमारा 25 तारिक को 25 तारिक से पहला हमारी संडे को हमारा राजबबर जी के साथ गुड़गाओं में हमारी मीटिंग है आमाधी पार्टी के सभी कार्रे करता संडे को उसके पास ज राज बबबर जी के लिए डलवाएंगे। में कहना चाहता हूं रामिंदर जी जी आपके पसीने छूटे हुएं तभी मेवात में बार बार दोरे कर रहे हैं कभी खटर जी को ला रहे हैं और कभी क्या नाम आप सर्णी जी को ला रहे हैं और कभी आप खुद आ रहे हैं तो बार बार आप angular आप कहां गए थे साड़े- पहले, कहा गये थे तब आपको मेवात की याद नहीं आई आज मेवात की वोटों की जरुत है मैं मेवात वासियों से करना चाहता हूं आपको बेकूब बनाने का काम क्या जा रहा है यह बुरी तरह हार रहे है भबर जी हमारे बुरी तरह जीत रहे हैं जो जो राजबबर जी ने रियानी वाला जोडालोग दिया था वो एक फिल्मी डायलोग था ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि उसने कहा था कि कुछ लोग हमारे जो मेवातियों को बाटने का काम करते हैं तो उस टॉपिक पर उसने कहा था कि आप किसी दूसरे के पैसे में या किसी के खरीदे हुए आप किसी चीज को ना खाएं ताकि आपको ये लोग उसके बाद आपके से कहते हैं कि हमने तो वोट खरीदी थी रामिंदर जी जी बार-बार कहते हैं कि मेवात की वोटों को हम खरीदते हैं इसलिए हम काम नहीं करते हैं तो राजबबबर जी का कहने का मकसद यही था तो राजबबर जी ने कहा था कि मेवातियों आप मुझे अपना बना लो ताकि मैं यहाँ पर अपने एक आसियाना बना लूँ तो मेवातियों से कहीं न कहीं राजबबर जी बेहद प्यार करते हैं और मैं कहना चाहता हूँ आप मेवाती अधिक शदिक उसे स्पोर्ट करें जीतने के बाद कहा पाएंगे राज वबबर जी जीतने के बाद गुरु गराम में पाएंगे और सभी को पता एक सानसद कहाँ पे रहता है दिल्ली में हर सानसद की कोथी होती है लोगों को भेकरना का काम करा जा रहा है मैं कहड़ा चाहता हूं, राम इंदर जी से सानसत कहाँ पर रहता है क्यूं जन्ता को बे-कूअ बनाने का काम करने हो बॉंबई में वो क्यू जाएगा यूं दुनिया से बहुत पहले बहार आ चुके है और अब फिलहाल भी वो सानसथ अभी कुछ दिन पहले वो सानसथ है तो ऐसा कुछ नहीं है रामिंदर जी जी के लिए मिवात में कोई वोट बैंक नहीं है रामिंदर जी जी यहां से जीरो वोट उठाएंगे और रामिंदर जी सी बुई तरहारे में बार बार कहना चाहता हूँ मेवात वासियों से आप अधिक से अधिक बबर जी को स्पोर्ट करें और इंडिया गडबंधन को कामियाब बनाएं